मुर्ली कहने लगी मैं मोहनी मुर्ली यार्ली यार्ली था में रखता सावर्यार मैं मोहनी मुर्ली यार्ली था में रखता सावर्यार शाम के अधरों पे सजती हूँ शाम के संग मैं तो कब की हूँ शाम के अधरों पे सजती हूँ शाम के संग मैं तो कब की हूँ और मुकूट तु काहे को अकडा है मेरा रुतबा बड़ा है तु काहे को अकडा है मेरा रुतबा बड़ा है अच्छी लगी इतनी लाइन अब मुकूट कहने लगा मुरली से बदालो ताली बदालो अब मुकूट कहने लगा मुरली से अच्छा तेरा रुत्बा बड़ा है लेकिन मैं मुकूट हूँ चमकता कान हागों प्यारा लगता हाँ हीरे मोती और पने जड़े हैं जाने कितने जड़े हैं जाने कितने जो शाम के शीष चड़ा है मेरा रुत्बा बड़ा है जो शाम के शीष चड़ा है मेरा रुत्बा बड़ा है अच्छा मुझे ये नहीं समझना चाहिए कि ये भजन गा के मैंने रिस्क लिया है ऐसा तो नहीं है, सुनाया जा सकता है आपको बजन, एक पर दोनों हाथ कड़े कीजिए, मिलकर के तालियों के साथ शाम के अधरों पे सजती हूँ, शाम के संग मैं तो कब की हूँ तु काहे को अकडा है, मेरा रित्वा बड़ा है मैं मुकुट हूँ जमकता, काना को प्यारा लगता मैं मुकुट हूँ जमकता, काना को प्यारा लगता हीरे मोती और रित्वने, जड़े हैं जाने कितने जड़े हैं जाने कितने जो जो मुकुट बनना चाता है, दोनों हाथ खड़े गर लो जो शाम के शीश चड़ा है, मेरा रुत्वा बड़ा है जो शाम के शीश चड़ा है, मेरा रुत्वा बड़ा है जो कि मुरली अपनी बात मुकुट से कहती है, सुनिये कैसे पहली काटा, छीला रकडा, सीने में कई छेद किये कुछ भी न कहा जब जख्म भिला बजती ही रही हर दर्दले इतना कुछ सह कर भी मैं तो मीठी तान सुनाते हूँ जब मुझे गुन गुनाए का ना मैं किसमत पेख्ति राती है जेल ना बहुत बड़ा है, मेरा रुत्वा बड़ा है जेल ना बहुत बड़ा है, मेरा रुत्वा बड़ा है अब मुकुन महराज क्या बोलते हैं? वो कहने लगे है मुरली अगर तूने इतना दर्द सहा है तो मैंने भी कम नहीं सहा मैं अगर आज उनके शीश पर महराज के शीश पर विराजमान हूँ उसके लिए मैंने बहुत कुछ सहा है वो अपना दर्द बया कर रहा है इन शब्दों में मैं सोना था जला गला करे सारा खोट मिटा डाला मैं सोना था जला गला करे सारा खोट मिटा डाला चोट खाई मैने बारे बारे और मेरा इक पतरा बना डाला चोट खई मैने बारे बारे ओ चोट खई मैने बारे बारे और मेरा ही के पत्रा बना डाला सोनी के सुगड हाथों में गया उसने फिर की मीनाकारी जवाह रात जड़े भात भात के मेरी बना दी छवी नियारी कहने लगा मुरली? कहे सब अजब गड़ा है मेरा रुत्बा बना है कहे सब अजब गड़ा है मेरा रुत्बा बना है अगली बात अपना मुरली की है ये सस्पेंस है इस भजन में सस्पेंस है श्री कृष्ण बगवान जी दोनों को निहार रहे हैं बड़ी दूर से किसको मुरली और मुकुट को दोनों को अपने पास बुलाया और बड़े प्यार से उनको बोलने लगे और समझाने लगे अगली बात ना मुरली की है ना मुकुट की है श्री कृष्ण बगवान जी स्वें उनको समझाते हैं क्या कहते हैं मुकुट बिना मेरा शीष अधूरा मुरली बिना नंद लाला मुकुट बिना मेरा शीष अधूरा हुरली बिना नंदे लाला शीष मुकुट सब गाय आरती नाम रमुरली वाला दोनों ही हो ब्रान प्रिये दोनों को मैंने संभाला हो सरल तुम्हारे जीवन को मैंने अप करेक ढाला कहने लगे का या कुट बिना मेरा शीष अधूरा मुरली बिना नंदे लाला शीष मुकुट सब गाय आरती नाम है मुरली वाला दोनों ही हो प्राण प्रिये दोनों को मैंने संबाला सरल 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 तुम्हारे जीवन को लो मैंने अब कर डाला एरे शांती बनाओ और करो क्या खतम हुआ ये जगडा है दोनों का रुद्बा बड़ा है खतम हुआ ये जगडा है दोनों का रुद्बा बड़ा है जितने भी आभक्त मैठें पर दोनों हाथ समर्पित भाव से उठा दिजिए और बाबा को दिखाईए अगर आपको यहाँ पर कुछ छोड़ कर जाना है अपनी मै को छोड़ कर जाएए अभिमान छोड़ कर जाएए और यहाँ से कुछ ले कर जाना है इसके करपा ले कर जाएए इसका शिरवाद ले कर जाएए दोनों हाथ खोल करके खतम हुआ ये जगडा है दोनों का रुद्बा बड़ा है रामर डवर फितन आएएऑ जिगडा हुआ शिरवा हुआ ओ इसकार जाएए पहुआ जार दो जार जार तो जार दो नारे